सो, आज हम ट्राई करने वाले हैं कुछ यूनिक और टेस्टी वाली रेसिपी। तो इसके लिए हमने यहाँ पे लिया है कुंदरू। इसे हमने बारीक पीसेस में कट कर लिया है। उसके बाद इसे अच्छे तरीके से वॉश करके थोड़ी देर के लिए ना इसे कपड़े में आप लपेट देना, इससे ना उसको वो अपना पानी उसको सोख लेगा। उसके बाद ये बहुत ही टेस्टी तरीके से बनकर रेडी होगा। तो दूसरी ओर हमने यहाँ पे लिया टमाटर, प्याज बड़े बड़े पीसेस में कट कर लिया है और मिर्च लिया है। मिर्च को छोटे पीसेस में कट किया है और साथ में हमने यहाँ पे तड़का लगाने के लिए जीरा लिया है यहाँ पे। तो जीरा आपने थोड़ा सा ही लेना है ताकि इसका जो फ्लेवर है बस उसमें लग जाए। तो दूसरी ओर हमने यहाँ पे तेल गरम कर लिया है। आप ना जब कुंदरू को धोओगे तो उस टाइम वो जो बीज निकलेंगे उसे भी आप इसमें ऐड कर सकते हैं, वो बहुत ही टेस्टी लगता है। तो यहाँ पे हमने इस तरीके से सारे इंग्रेडिएंट्स ले लिए हैं। उसके बाद हमको सिंपल सा क्या करना है, जब तेल गर्म हो जाए तो हमने जीरा का तड़का लगा देना है। उसके बाद हमने जो प्याज और मिर्च यहाँ पे अलग से रखा था उसको हम इसमें ऐड कर देंगे। सो, प्याज को हमको लाल होते तक के नहीं फ्राई करना है, उससे पहले ही हमको यहाँ पे कुंदरू को ऐड कर देना है। जो ये फ्राई होने में टाइम लेता है, थोड़ी देर से पकता है, लेकिन खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है। तो इसे हमको अच्छी तरीके से फ्राई कर लेना है। बस दो तीन बार इसको फ्राई करना है जब तक ये सॉफ्ट ना हो जाए। तो इसे हम बीच बीच में इस तरह से मिक्स करते रहेंगे ताकि ये जले ना। तो इस तरह से हम इसको मिक्स कर देंगे। इसके बाद हम इसे बीच बीच में ओपन करके देखेंगे, ये हल्का हल्का पकने लग गया है। इसे थोड़ी देर तक के हम और फ्राई करेंगे, जिससे ना इसका जो टेस्ट है और खिल कर आएगा। तो ये देखिए फ्रेंड्स, लगभग ये पककर रेडी हो गया है और ये देखिए इस तरह से हम उसको चेक कर सकते हैं कि ये पका है कि नहीं। तो देखने और चेक करने के बाद ये लग रहा है कि पक गया है, तो हम इसे साइड कर लेंगे। उसके बाद हम इसमें ऐड कर देंगे जो हमने टमाटर कट करके रखा था। अब इसमें हम टमाटर ऐड कर दिए। उसके बाद हम वही सारी चीज़ें डालेंगे। बस हमने यहाँ पे सारे मसाले वही यूज़ किए हैं जो नॉर्मल सब्जी में यूज़ करते हैं, बट इसका बनाने, इसको इस तरह से बनाओगे ना तो ये बहुत ही टेस्टी लगेगा। आप एक बार ट्राई करके देखना और ऐसी न्यू न्यू रेसिपी के लिए चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना। और वीडियो को अगर पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक, कमेंट्स एंड ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड्स सर्कल्स में शेयर करना। सो गाइज़, ये हमने यहाँ पे डाला है नमक अपने स्वाद के अनुसार। यहाँ पे जब हम इसे सूखा बना रहे हैं तो नमक थोड़ा कम ही डालेंगे, इससे जो है ना सब्ज़ी थोड़ी अच्छी बनेगी। तो यहाँ पे हमने डाला है नमक अपने स्वाद के अनुसार। उसके बाद हम यहाँ पे डाल रहे हैं मिर्च पाउडर अपने स्वाद के अनुसार, आपको जितना तीखा पसंद है आप उसमें ऐड कर सकते हैं। उसके बाद हम इसमें डालेंगे हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर। धनिया पाउडर घर का बना हुआ है तो मैंने यहाँ पे हल्का सा ही लिया है, आप चाहें तो इसकी क्वांटिटी आप बढ़ा सकते हैं। उसके बाद हमने यहाँ पे इसको थोड़ी देर के लिए टमाटर को गलने के लिए रख दिया था। जैसे ही टमाटर सॉफ्ट हो गया हमने इसे मिक्स कर दिया। ये देखिए अच्छी तरीके से मिक्स कर दिया और बहुत ही सुंदर और बहुत ही टेस्टी ये दिख रहा है और इसकी खुशबू भी बहुत ही अच्छी आ रही है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, इसका लुक कितना अच्छे से खिलकर आ रहा है और इसकी खुशबू बहुत ही अच्छी है। उसके बाद इसे हम बर्तन में अलग कर लेंगे और खाने के लिए ये बिल्कुल रेडी है। आप चाहें तो इसे धनिया पत्ती से गार्निश कर सकते हैं, बहुत ही अच्छी लगेगी। आप एक बार इस रेसिपी को ट्राई करके देखना और हाँ, प्लीज़ प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, कमेंट्स करें एंड कुछ चेंजेस करनी है तो वो भी बताएं और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.